अगर आप राज़ानी में लोव फ्लोर बसों में सफर करें हैं तो समय पर तैज जगह पहुंचने की कोई गारंटी नहीं है लोव फ्लोर बसों का हाल सही माइने में भगवान भरोसे है एरपोर्ट देखे जैपुर शहर में परिवहन के सुईदा उप्लब्द करवाने वाली लोव फ्लोर बसों का मैंटेनस सिर्फ काग्जों में हुरा है तोडी और विद्याधर अगर डीपों में मैंटेनस करने वाली मातिश्वरी कमपनी बसों का मैंटेनस ना की बराबर कर रही है नतीजा एक दिन में 200 में से 40 से 50 बसे सड़कों पर खड़ी हो रही है कल एक दिन में 40 से ज़ादा लोफलोर बसों का ब्रेकडाउन हुआ जैसे टीएसल प्रबंदन हर महिने बसों के मेंटेनेंस पर काफी राशी खर्च कर रहा है इसके बावजोद सुधार नहीं हो रहा लोफलोर बसों की ब्रेकडाउन होने की कारण लोफलोर बसों में मेंटेनेंस ना के बराबन तोड़ी और विद्याधर नगर डीपो से चलने वाली बसे खस्ता हाल बसों में लगाए लो क्वालिटी की टायर समय पर धुलाई नहीं होती बसों में वाइरिंग सीधा होने की कारण आग लगने की आशंग कापबनी रहती है कई बसों की कांच और स्क्रीन वाइपर टूटे सडक पर चलते वक्त अचानक बस रुख जाती है 200 लोफलोर बसों में से हर रोज 40-50 बसे हो रही खराब मातेशुरी कंपनी की लापर वाही उजागर जेसी टीएसल के अधिकारियों की उदास सिंता आई सामने अधिकारी बिना वेरिफाई किये कर रहे लाखो रुपे का भुक्तान मेंटेनेंस के नाम पर हर महिने 4 करोड रुपे का हो रहा भुक्तान इसके बावजूद बसों में CCTV कैमरे, पंके सही कई सुविधाओं का अभाव जैसे टीएसल को हो रहा लाखो रुपे के राजस्व का नुक्सान मेंटेनेंस नहीं होने से यात्री भार में लगातार आ रही गिरावट आमजन का लोफलोर बसों में विश्वास कम हो रहा बसों की बदहाली का कारण धुक्तान से पहले मॉनिटरिंग नहीं होना है बहराल अधिकारियों को चाहिए कि लोफलोर बसों के मेंटेनेंस पर फोकस करें इसके बाद धुक्तान करें ताकि आमजन का विश्वास लोफलोर बसों से ना डगमगाए जैपुर में पबलिक ट्रांस्पोर्ट की हालत हर दिन बच से बत्तर होती जा रही है लेकिन हैरानी की बात ये है कि जिम्बिदार अधिकारियों के कान पर जू नहीं रेंग रही जैपुर में चलने वाली लोफलोर बस कब कहां और कैसे खराब हो जाए ब्रेकडाउन हो जाए कोई नहीं जानता लेकिन इसके बावजूत बसों की हालत सही करने के लिए अधिकारी कोई खास प्रयास नहीं कर रहे है केमरामेन गिरीज के साथ श्रीविंद्र पताप सिंग परमार फर्स्ट इन्या न्यूज जैपुर्व